Friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग शिक्षा एवं मनी मनोविज्ञान का चैप्टर फर्स्ट कंप्लीट करेंगे, जो सभी शिक्षक भर्ती के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं हम लोग यहाँ पे पहला क्वेश्चन हमारा है। पहला क्वेश्चन हमारा है, शिक्षा के तीन प्रमुख आधार हैं। अब यहाँ बताना शिक्षा के जो तीन प्रमुख आधार कौन कौन से होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षक, छात्र एवं पाठ्यक्रम। जो शिक्षा के तीन आधार होते हैं वो होते हैं शिक्षक, छात्र और पाठ्यक्रम। तो हमारा ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद देखो यहाँ पे इसमें विस्तार पूर्वक बताया गया है, शिक्षा के तीन प्रमुख आधार हैं, शिक्षक, छात्र एवं पाठ्यक्रम। जॉन डीवी के अनुसार शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है। कैसी प्रक्रिया है? जॉन डीवी के अनुसार शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है। अब देखो पेपर में यही क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, त्रिमुखी या फिर त्रिध्रुवी। जॉन डीवी ने शिक्षा को क्या बताया? त्रिमुखी या फिर त्रिध्रुवी प्रक्रिया बताया है, जिसमें अध्यापक छात्र के साथ साथ पाठ्यक्रम भी शामिल किया जाता है, क्योंकि पाठ्यक्रम के अभाव में शिक्षण कार्य पूर्ण नहीं हो सकता। अब पेपर में देखो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि जो है शिक्षा को त्रिध्रुवी किसने कहा, तो बताएंगे हम लोग जॉन डीवी ने। किसने कहा? जॉन डीवी ने। और शिक्षा के जो तीन प्रमुख आधार होते हैं कौन कौन से होते हैं? शिक्षक, छात्र एवं पाठ्यक्रम। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है सेकंड नंबर, शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन अध्यापक को इसलिए करना चाहिए ताकि इसकी सहायता से अपने शिक्षण को अधिक प्रभावशाली बना सके। किस लिए अध्ययन करना चाहिए शिक्षा मनोविज्ञान का शिक्षक को? क्योंकि अपने अध्यापन को और अधिक प्रभावशाली बना सके। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, और देखो यहाँ पे कुछ पॉइंट दिए गए हैं। शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन अध्यापक को इसलिए करना चाहिए ताकि इसकी सहायता से अपने शिक्षण को अधिक प्रभावशाली बना सके। शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापक को सम्यक दृष्टिकोण प्रदान करता है। उसके बाद शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापक को छात्रों के प्रति प्रेम, सहानुभूति तथा समदर्शी व्यवहार को अपनाने में सहायता करता है। तो ये सारे पॉइंट बताए गए हैं कि इसलिए शिक्षक को शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन करना चाहिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, व्यवहारवाद का जनक किसे कहा जाता है? व्यवहार का व्यवहारवाद का जनक कहा जाता है जे बी वाटसन को। किसको कहा जाता है? जे बी वाटसन को। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, मनोविज्ञान का आधुनिक अर्थ क्या है? मनोविज्ञान का आधुनिक अर्थ होता है वर्ताव का अध्ययन। वर्ताव मतलब व्यवहार का अध्ययन करना। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, वर्तमान समय में मनोविज्ञान को किसका विज्ञान कहा जाता है? वर्तमान समय में मनोविज्ञान को कहा जाता है व्यवहार का विज्ञान। किसका विज्ञान? व्यवहार का विज्ञान कहा जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान के मतवाद समूह और उनके समर्थकों की सूची नीचे दी गई है। अब यहाँ पे देखो मनोविज्ञान का मतवाद समर्थकों का नाम। अब यहाँ पे बताना है कि मतलब कौन से मत के कौन समर्थक थे, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, देखो यहाँ पे सबको मैच करना है। जैसे मनोविश्लेषणवाद, इसके समर्थक थे सिगमंड फ्रायड। कौन थे? Sigmund Freud. और आचरणवाद के, जैसे आचरणवाद के कौन थे? स्किनर थे। और उसके बाद मनोविश्लेषणवाद के सिगमंड फ्रायड थे। समग्रता का समग्रतावाद के थे वर्दिमर और रचनात्मकवाद के कौन थे? वाइगोत्स्की। एक बार फिर से देखते हैं हम लोग यहाँ पे, देखो जैसे आचरणवाद के कौन थे? आचरणवाद के थे स्किनर, मनोविश्लेषणवाद सिगमंड फ्रायड, उसके बाद समग्रिकतावाद वर्दिमर और रचनात्मकवाद के वाइगोत्स्की थे। उसके बाद नेक्स्ट को देखो यहाँ पे कुछ और दिया, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, कौन सा अनौपचारिक शिक्षा का स्रोत नहीं है? कौन सा अनौपचारिक शिक्षा का स्रोत नहीं है? तो इसमें सही आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि कक्षा कक्ष शिक्षण के माध्यम से दी जाने वाली शिक्षा जो है अनौपचारिक शिक्षा का स्रोत नहीं है, जबकि ये क्या है? औपचारिक शिक्षा का स्रोत है। अब देखो यहाँ पे इसकी व्याख्या की गई है कि कक्षा कक्ष शिक्षण के माध्यम से दी जाने वाली शिक्षा अनौपचारिक शिक्षा का स्रोत नहीं है, यह औपचारिक शिक्षा का एक स्रोत है। अब अनौपचारिक शिक्षा, अनौपचारिक शिक्षा क्या होती है? देखो अनौपचारिक शिक्षा में किसी चीज़ की निश्चितता नहीं होती है, इसलिए इसे अनियमित, आकस्मिक और अनियोजित शिक्षा भी कहा जाता है। अब इसकी विशेषता क्या होती है? देखो अभी में क्या क्या विशेषता होती है। यह शिक्षा अनियमित, अव्यवस्थित, अनिश्चित एवं आकस्मिक होती है। इसे व्यक्ति परिवार, समुदाय, पड़ोस, समाज आदि से प्राप्त करता है। यह सरल स्वाभाविक जीवन से संबंधित होती है। इसके उद्देश्य पूर्व निर्धारित नहीं होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इसमें से है, इसमें किसी प्रकार की परीक्षा या मूल्यांकन की आवश्यकता नहीं होती। यह शिक्षा आजीवन चलती रहती है। और उसके बाद अनौपचारिक शिक्षा के साधन क्या है, कौन कौन से होते हैं अनौपचारिक शिक्षा के साधन? देखो परिवार, समुदाय, मित्र, मंडली, धर्म, समाज, खेल का मैदान इत्यादि, ये सारी चीज़ें होती हैं अनौपचारिक शिक्षा की। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, एक स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का बसना किसने परिभाषित किया है? इसका सही आंसर हो जाएगा अरस्तु। किसने स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का बसना किसने परिभाषित किया है? यह अरस्तु ने कहा था। उसके बाद देखो कुछ पॉइंट दिए गए हैं कि अरस्तु के अनुसार शिक्षा स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निर्माण करती है। क्या करती है? शिक्षा स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन का निर्माण करती है। यह व्यक्ति की क्षमता को बढ़ाती है, विशेषकर मानसिक सत्य को, जिससे वह परम सत्य, अच्छाई और सौंदर्य का आनंद लेने योग्य हो सके। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है नाइन नंबर, अस्तित्ववाद के अनुसार शिक्षा का प्राथमिक उद्देश्य है। अस्तित्ववाद के अनुसार शिक्षा का प्राथमिक उद्देश्य होता है एक व्यक्ति को तैयार करना जो स्वयं निर्णय लेता है। क्या होता है? अस्तित्ववाद का मुख्य उद्देश्य एक व्यक्ति को तैयार करना जो स्वयं अपने निर्णय ले सकता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा एक पुनर्गठित और पुनर्निर्मित अनुभव है जो होता है। शिक्षा क्या है? एक पुनर्गठित और पुनर्निर्मित अनुभव है जो होता है, निरंतर होता है। कैसा होता है? जो निरंतर चलता रहता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, व्यवहारवाद निम्न में से किस व्यवहार के अध्यापन पर बल देता है? व्यवहारवाद बल देता है केवल बाह्य व्यवहार के। किसके व्यवहार पे? केवल बाह्य व्यवहार पर बल देता है। और व्यवहारवाद के जनक कौन थे? जे बी वाटसन। कौन थे? जे बी वाटसन। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, किस मनोवैज्ञानिक के द्वारा प्रथम मनोविज्ञान प्रयोगशाला स्थापित की गई? किस मनोवैज्ञानिक के द्वारा प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला स्थापित की गई? इसका सही आंसर हो जाएगा विलियम वुंट के द्वारा। किसके द्वारा? विलियम वुंट के द्वारा अठारह सौ उन्यासी में जर्मनी में जर्मनी में, जर्मनी के लिपजिंग शहर में। कहाँ पे? लिपजिंग शहर में इसकी स्थापना की गई थी। अब देखो यहाँ पे इसकी व्याख्या भी की गई है। प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला विलियम वुंट द्वारा अठारह सौ उन्यासी में लिपजिंग जर्मनी में स्थापित की गई, जिसमें उन्होंने अपने सहयोगियों के साथ प्रत्यक्षण, संवेदना तथा संवेग जैसी प्रमुख मानसिक क्रियाओं का अध्ययन किया। उसके बाद देखो यहाँ पर कुछ पॉइंट दिया गया है कि विलियम वुंट को प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि विलियम वुंट को प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, वुंट ने मनोविज्ञान की कार्यशाला कब शुरू की थी? अभी हम लोगों ने पढ़ा अठारह सौ उन्यासी में। कब की थी? अठारह सौ उन्यासी में। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, यह परिभाषा किसकी है? मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। यह कहा था स्किनर ने। किसने कहा था? स्किनर ने। देखो यहाँ पे इसकी व्याख्या की गई है। स्किनर के अनुसार मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। बी एफ स्किनर क्रिया प्रसूत अनुबंधन के सिद्धांत को विकसित करने के लिए जाने जाते हैं। अब अगर पूछ लिया जाए क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया, तो क्या बताएंगे हम लोग? बी एफ स्किनर ने। किसने? बी एफ स्किनर ने। जो व्यवहार को बदलने के लिए पुनर्बलन या परिणामों के परिणामों का उपयोग करते हैं। अब यहाँ पे पूछ लिया जाए जैसे क्रिया प्रसूत अनुबंधन का जो सिद्धांत है उसमें किस पर बल दिया जाता है, तो उसमें बल दिया जाता है पुनर्बलन पर। किस पे? पुनर्बलन पर। उसके बाद इनके शब्दों में शिक्षा मनोविज्ञान अपना अर्थ शिक्षा से जो सामाजिक प्रक्रिया है और विज्ञान से जो व्यवहार संबंधी विज्ञान के तथ्य को ग्रहण करता है। अब देखो यहाँ पे एक ये जो है डिफिनीशन यहाँ पे दी थी, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। यह किसने कहा? यह स्किनर ने कहा था। इसके अलावा एक व्याख्या और हो गई यहाँ पे देखो कि शिक्षा मनोविज्ञान अपना अर्थ शिक्षा से जो सामाजिक प्रक्रिया है और विज्ञान से जो व्यवहार संबंधी जो व्यवहार संबंधी विज्ञान है के तथ्य को ग्रहण करता है, ये भी नोट करना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान सहायक है। शिक्षा मनोविज्ञान सर्वांगीण विकास में सहायक होती है कि बच्चे का संपूर्ण विकास होना चाहिए, मानसिक विकास भी हो, शारीरिक विकास हो, मतलब बच्चे का संपूर्ण विकास होना चाहिए, उसमें शिक्षा मनोविज्ञान सहायक होती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, व्यवहार अध्ययन के लिए कौन सी विधि अत्यधिक वैज्ञानिक और वस्तुनिष्ठ है? इसका सही आंसर हो जाएगा प्रयोगात्मक विधि। कौन सी विधि? व्यवहार अध्ययन के लिए सबसे उपयुक्त विधि जो है वह है प्रयोगात्मक विधि। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, कौन से एक प्रयोगात्मक विधि का आवश्यक अवयव है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा व्यवहार का परीक्षण। कौन सा एक प्रयोगात्मक विधि का आवश्यक अवयव है? वह है व्यवहार का परीक्षण। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, चरों के बीच संबंध दर्शाने वाला कथन है। चरों के बीच संबंध दर्शाने वाला कथन कौन सा है? वो होता है परिकल्पना। क्या होता है? परिकल्पना। और देखो यहाँ पे कुछ पॉइंट दिए गए हैं। परिकल्पना शब्द पर प्लस कल्पना से मिलकर बना है। पर का अर्थ है चारों ओर तथा कल्पना का अर्थ है चिंतन। इस प्रकार परिकल्पना से तात्पर्य है किसी समस्या से संबंधित समस्त संभावित समाधान पर विचार करना। क्या करना? किसी समस्या से संबंधित, किसी समस्या से संबंधित समस्त संभावित समाधान पर विचार करना कि इसका जो है समाधान कैसे किया जा सकता है, समस्या क्या। परिकल्पना किसी भी अनुसंधान का दूसरा महत्वपूर्ण स्तंभ है। किसका स्तंभ है? किसी भी अनुसंधान का दूसरा स्तंभ है। उसके बाद देखो यहाँ पे परिकल्पना के बारे में कुछ, जैसे कि कर्लिंगर, कर्लिंगर ने परिकल्पना के बारे में क्या कहा कि परिकल्पना दो या दो से अधिक चरों के मध्य संबंधों का कथन मानते हैं। क्या है? परिकल्पना दो या दो से अधिक चरों के मध्य का कथन मानते हैं कौन? कर्लिंगर। उसके बाद मैकगुइन ने क्या कहा? मैकगुइन ने कहा परिकल्पना दो या दो से अधिक चरों के कार्यक्षम संबंधों का परीक्षण योग कथन है। क्या कहा? परिकल्पना दो या दो से अधिक चरों के कार्यक्षम संबंधों का परीक्षण योग कथन। ये किसने कहा? मैकगुइन ने। उसके बाद लुंडबर्ग, लुंडबर्ग ने कहा परिकल्पना एक प्रयोग संबंधी सामान्यीकरण है जिसकी वैधता की जांच होती है। अपने मूल रूप में परिकल्पना एक अनुमान अथवा काल्पनिक विचार हो सकता है जो आगे के अनुसंधान के लिए आधार बनता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है नाइनटीन नंबर, मनोविज्ञान प्रयोग का प्रमुख उद्देश्य होता है। मनोविज्ञान प्रयोग का प्रमुख उद्देश्य होता है प्रभाव संबंध का कारण पता चलता है। इससे क्या होता है? प्रभाव संबंध का कारण का पता चलता है। अब देखो यहाँ पे कुछ पॉइंट दिए गए हैं, जैसे कि प्रयोगात्मक विधि में परिस्थितियों को नियंत्रित करके व्यवहार का अवलोकन किया जाता है। प्रयोगात्मक विधि में किसका अवलोकन किया जाता है? व्यवहार का अवलोकन किया जा, किया जाता है। उसके बाद देखो यहाँ पे कुछ और पॉइंट दिए गए हैं कि निसंदेह मनोवैज्ञानिक प्रयोग की एक प्रमुख विधि प्रयोगात्मक विधि है। इस विधि के प्रयोग की विशेषता है इसकी सहायता से प्राप्त प्रश्नों का विश्लेषण करके प्रभाव कार्य कारण का संबंध स्थापित करना होता है। अब पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि जो है जो प्रश्नों का विश्लेषण किस विधि के द्वारा किया जाता है, तो क्या बताएंगे हम लोग? प्रयोगात्मक विधि के द्वारा। किसके द्वारा? प्रयोगात्मक विधि के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा है कि शिक्षा मनुष्य की अंतर्निहित शक्तियों का प्रकटीकरण है? किसने कहा है कि शिक्षा मनुष्य की अंतर्निहित शक्तियों का प्रकटीकरण है? तो इसका आंसर हो जाएगा विवेकानंद ने। किसने कहा है यह? यह कहा है विवेकानंद ने। उसके बाद देखो यहाँ पे और कुछ पॉइंट दिए गए हैं, जैसे अरस्तु के अनुसार, अरस्तु के अनुसार शिक्षा क्या है? सॉरी, अरस्तु ने क्या कहा है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करना ही शिक्षा है। अरस्तु ने क्या कहा है कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करना ही शिक्षा है। उसके बाद स्वामी दयानंद के अनुसार शिक्षा मानव जाति के विकास के लिए एक सर्वोच्च और सबसे महत्वपूर्ण नैतिक प्रक्रिया है। कि दयानंद ने क्या कहा स्वामी दयानंद ने कि शिक्षा एक मानव जाति के विकास के लिए एक सर्वोच्च और सबसे महत्वपूर्ण नैतिक प्रक्रिया है। उसके बाद जेम्स ने शिक्षा को क्या कहा? जेम्स ने शिक्षा को आचरण की अर्जित आदतों और व्यवहार की प्रवृत्तियों के संगठन के रूप में परिभाषित किया है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि व्यवहार अध्ययन की सबसे पुरानी विधि कौन सी है? व्यवहार अध्ययन की जो सबसे पुरानी विधि होती है वो होती है अंतर्दर्शन विधि। कौन सी विधि? अंतर्दर्शन विधि। अब देखो यहाँ पे इसमें पॉइंट दिए गए हैं कि इस विधि में स्वयं के व्यवहार का अवलोकन किया जाता है। क्या किया जाता है इसमें? इस विधि में स्वयं के व्यवहार का अवलोकन किया जाता है। और नेक्स्ट पॉइंट है इसमें कि यह अपने मन की स्थिति के बारे में जानकारी प्राप्त करता है। यह अपने मन की स्थिति के बारे में जानकारी प्राप्त करता है। और अगला पॉइंट है कि यह आत्मावलोकन या किसी की मनोस्थिति के बारे में जानकारी प्राप्त करने को संदर्भित करता है। यह आत्मावलोकन या किसी की मनोस्थिति के बारे में जानकारी प्राप्त करने को संबंधित करता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, साइकोलॉजी मनोविज्ञान शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसके द्वारा किया गया? साइकोलॉजी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया गया था रुडोल्फ गोलकाय के द्वारा। किसके द्वारा? रुडोल्फ गोलकाय के द्वारा। अब देखो यहाँ कुछ पॉइंट दिए गए हैं। मनोविज्ञान साइकोलॉजी शब्द का सबसे पहले प्रयोग जर्मन दार्शनिक रुडोल्फ गोलकाय द्वारा किया गया। किसके द्वारा? रुडोल्फ गोलकाय द्वारा। 1590 में रुडोल्फ गोलकाय ने अपनी पुस्तक साइकोलॉजी में सर्वप्रथम साइकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति हुई है। साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति हुई है साइकी प्लस लोगोस यूनानी भाषा के दो शब्दों से। किसे? साइकी प्लस लोगोस जो यूनानी भाषा के दो शब्द होते हैं। अब देखो यहाँ पे कुछ पॉइंट दिया गया है, जैसे कि साइकी शब्द का अर्थ होता है आत्मा। साइकी शब्द का अर्थ क्या होता है? आत्मा होता है। और लोगोस का अर्थ होता है अध्ययन करना। अब जो साइकिल साइकोलॉजी जो शब्द बन जाता है उसका अर्थ होता है पूरा, देखो साइकोलॉजी शब्द का अर्थ होता है, अर्थ होता है आत्मा का अध्ययन करना। क्या होता है? साइकोलॉजी शब्द का अर्थ आत्मा का अध्ययन करना। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, आधुनिक मनोविज्ञान के जनक हैं। आधुनिक मनोविज्ञान के जनक कहा जाता है विलियम जेम्स को। किसको? विलियम जेम्स को। अब देखो यहाँ पे विलियम जोन्स जो एक अमेरिकी दार्शनिक एवं मनोवैज्ञानिक थे। अब देखो पेपर में यही क्वेश्चन सीधा पूछ लिया जाता है मनोवैज्ञानिक के बारे में कि वो किस कंट्री के थे, कौन से देश से संबंधित थे। तो विलियम जेम्स जो थे वो कहाँ के थे? अमेरिकी दार्शनिक थे। और इनकी जो पुस्तक थी देखो प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी पुस्तक प्रकाशित की। किसने? जेम्स ने प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी पुस्तक प्रकाशित की। उसके बाद अगला पॉइंट दिया गया है कि विलियम जेम्स ने मानव मन के अध्ययन के लिए प्रकारवादी उपागम का विकास किया। अब पेपर में आ जाए कि प्रकारवादी उपागम के जनक कौन है, तो वह है वो है विलियम जेम्स। अब देखो यहाँ पे प्रकारवादियों के बारे में बताया गया है कि प्रकारवादियों ने इस बात पर ध्यान केंद्रित किया कि व्यवहार लोगों को अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करने योग्य कैसे बनाता है। जेम्स के अनुसार वातावरण से अंतःक्रिया करने वाली मानसिक प्रक्रियाओं की एक सतत धारा के रूप में चेतना को मनोविज्ञान का मूल स्वरूप स्थापित करता है। चेतना को मनोविज्ञान का एक मूल स्वरूप स्थापित करता है। अब देखो यहाँ पे इसे परिभाषा दे दी जाएगी कि वातावरण से अंतःक्रिया करने वाली मानसिक प्रक्रियाओं की एक सतत धारा के रूप में चेतना को मनोविज्ञान का मूल स्वरूप स्थापित करता है। ये किसने कहा? ये कहा था जेम्स के अनुसार, ये कहा था जेम्स ने। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षा का विज्ञान है, यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई? शिक्षा मनोविज्ञान क्या है? शिक्षा का विज्ञान है। यह कथन था ई ए पील का। किसका कथन था? यह कथन था ई ए पील का। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, एक शिक्षक अपने विद्यार्थियों की क्षमताओं को समझने का प्रयास कर रहा है, उसके इस उद्देश्य से निम्न में से कौन सा क्षेत्र संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा शैक्षिक मनोविज्ञान। कौन सा क्षेत्र संबंधित है? शैक्षिक मनोविज्ञान। अब यहाँ पे देखो इसमें एक शिक्षक अपने विद्यार्थियों की क्षमताओं को समझने का प्रयास कर रहा है, उसके इस उद्देश्य से शैक्षिक मनोविज्ञान का क्षेत्र संबंधित है, क्योंकि शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत बालक व्यवहार, बालक का जो व्यवहार होता है, योग्यता, क्षमता, अधिगम शैली, विकास प्रक्रिया, रुचि, अभिप्रेरणा, आवश्यकता, चिंतन, अवधान आदि के विषय में अध्ययन करता है। कौन? शिक्षक। उसके बाद शिक्षा मनोविज्ञान का मुख्य उद्देश्य शिक्षकों के आवश्यक कौशलों तथा क्षमताओं को इस लायक बनाना है कि वे विभिन्न शैक्षिक स्तरों पर शिक्षार्थियों के व्यवहारों को समझ सकें, नियंत्रित कर सकें तथा उसके बारे में पूर्व कथन कर सकें। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, किसका अध्ययन मनोविज्ञान एवं शिक्षण शास्त्र के प्रतिच्छेद बिंदु पर स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा शैक्षिक मनोविज्ञान का। किसका? शैक्षिक मनोविज्ञान का अध्ययन जो है मनोविज्ञान एवं शिक्षण शास्त्र के प्रतिच्छेद बिंदु पर स्थित होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, शैक्षिक मनोविज्ञान क्या नहीं है? शैक्षिक मनोविज्ञान जो है आदर्श मूलक विज्ञान नहीं है, जबकि यह व्यवहारिक विज्ञान है, प्रयुक्त विज्ञान है और सामाजिक विज्ञान है। ये तीनों प्रकार का विज्ञान है, जबकि आदर्श मूलक विज्ञान नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि व्यवहार की व्याख्या में सूचना प्रक्रम को आधार बनाया गया है। व्यवहार की व्याख्या में सूचना प्रक्रम को आधार बनाया गया है, वो बनाया गया है कि संज्ञानात्मकवाद में, किसमें? संज्ञानात्मकवाद में व्यवहार की व्याख्या में सूचना प्रक्रम को आधार बनाया गया है। अब देखो यहाँ पे संज्ञानात्मकता के बारे में बताया गया है कि संज्ञानात्मकता के भीतर एक विशेष रूप से प्रभावशाली वर्तमान सूचना प्रसंस्करण प्रक्रम का सिद्धांत रहा है, जो मानव मन की तुलना कंप्यूटर के साथ विस्तृत मॉडल से करता है, जो संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं के कामकाज की व्याख्या करते हैं और वे व्यवहार का निर्धारण कैसे करते हैं। सूचना प्रक्रम का सिद्धांत मनोवैज्ञानिक मॉडलों का एक समूह है। यह सक्रिय प्रोत्साहन प्रोसेसर के रूप में मानव को गर्भ धारण करना, जानकारी या इनपुट आप अपने वातावरण से प्राप्त करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है और ये लास्ट क्वेश्चन हमारा इस पार्ट का कि मानवतावाद बल देता है। मानवतावाद बल देता है स्व को, किसको? स्व को मतलब खुद को। अब देखो यहाँ पे इसकी जो व्याख्या की गई है, मानवतावाद स्व मतलब खुद को, सेल्फ को बल देता है। कार्ल रोजर्स, कार्ल रोजर्स मानववादी और नैदानिक मनोविज्ञान में योगदान करते हैं। कार्ल रोजर्स कुछ अन्य प्रसिद्ध विद्वानों के बहुत करीब थे जो मानववादी मनोविज्ञान के मौलिक विचारों की योजना के प्रभारी थे। उपचारात्मक क्षेत्र में काम करने वाले एक और प्रभावशाली मानववादी मनोवैज्ञानिक का मानना था कि लोग मूल रूप से अच्छे हैं, वे खुद को वास्तविक बनाने की क्षमता को पूरा करने के लिए प्रेरित होते हैं और यह कि यह अपने और यह कि वे अपने स्वयं के व्यवहार को चुनने की क्षमता रखते हैं। जो मानवतावादी क्या होते हैं कि अपने स्वयं के व्यवहार को चुनने की क्षमता रखते हैं। और कार्ल रोजर्स कैसे मनोवैज्ञानिक थे? वो थे मानवतावादी मनोवैज्ञानिक थे। और बचे हुए क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।